हेलो एवरीवन, वेल्कम तु स्यार इंटरनेशनल ओनलाइन स्टड़ी क्लासिज, जो टोपिक हमारा चल रहा है, माइक्रो ओर्गनीजम्स, इसका ये लास्ट लेक्चर होगा, उसके बार कोशन आंसर्स करेंगे, इसमें हम नाइट्रोजन साइकल कड़ेंगे, नाइट्रोज नाइट्रोजन है, वो एट्मोस्पेर में 78% है, लेकिन कोई भी प्लांट उसको उसी फोम में यूज नहीं करता, कि डारेक्ट एट्मोस्पेर से लें और उसको यूज कर दें, तो इसलिए उसको डिफ्रेंट स्टेप्स में से डिफ्रेंट फोम में करबड होने का जो प्र प्र dónde एकि उसको में प्र में से वाँ प्रेंट स्टेप्स ऑच्छिछ बड़ चाल आएट एगारा, कि प्लारेक्ट ऑचारे को आएट्रोजन हमें यूज है, टूम में इसलिए से ले खौज पिफ्रेंट से डिए हूज प्रेंट उसको टारेक्ट पूज ऑचारेक्षित मे झाल झाल Nitrogen Cycle Ke violation The cycling process of nitrogen being fixed Used by plants and animals And later return to the atmosphere Go cyclic process Jiske अदर nitrogen को Plants and animals skin fix तेदादा है पहल पॉसको Atmosphere में बेहिस तेया दधा Return करके ते बादे भाहने हो पुरा पोसेस क्या कहलाता है Nitrogen Cycle कहलाता है See five steps है ना ने चो तरहेती है जान नालो भैँकोजिन जाब स्साइट्सराएब एजोजिेएशन अमोनिटिकेट इसन यह five steps हैं जो nitrogen cycle के अंदर होते हैं अब सबसे पहले राइप पुरूल की चीशन, स्पीड अपिनेशन, ऑपिने अपिनेशन, स्पीड ऐनकी मैंया, पुरूरूं अपिनेशन, यज हुई मीतad लेचे, अपिनेशन की चितастьते जडरर्द अपिनेशन, रादary चास्प एंऺे, रिज हुवज हैं, ये रूरम हाऊ है, कैसे, लेतरा हैं, ये पिलेचिनेशन, ये इजेग छेची हैं, Nitrogen fixation दा process of converting free nitrogen gas of atmosphere into nitrogen compound वो process जिसमे atmosphere की free nitrogen gas को nitrogen compounds के अंदर convert किया जाता है वो process के राता है nitrogen fixation इसके दो डाइब्स हैं कि कैसे कैसे fix होता है एक तो atmospheric nitrogen fixation और दूसरा होता है bilosical nitrogen fixation पहले bilosical bilosical हो leguminous plants के अंदर पाय जाता है leguminous plants की जड़े होती है root noodles उनके अंदर एक symbiotic bacteria पाया जाता है जिसको कहते है राइजोल नुट्रोजन वो atmospheric nitrogen को नाइट्रेट्स में convert कर देता है और उन-soluble nitrogen को plants से वो use करते है growth के लिए यह food बनाने के लिए जैसे next पहले बारा जो process है atmospheric nitrogen fixation इसमें क्या होता है विजली जब बढ़कती है तो high temperature के उपड़ nitrogen and oxygen react करती है बारिस के पानी के साथ react करके वो nitric acid बनाती है और nitric acid जमीन पे आने के बाद lime जो होता है चुना जो होता है उसके साथ react करते है जिससे calcium nitrate बन गया और उसको plants use करते है तो इसके लिए जो reaction है सबसे पहले nitrogen oxygen से react करके nitrous oxide होनाती है अगें इसके अंदर oxygen है होती है यह बन दिया आपका nitrates अब यह जो nitrates है यह बारिस के पानी के साथ लियाद करते है और oxygen के साथ इससे बनेगा nitric acid यह nitric acid जमीन पे आ जाता है बारिस के पानी के साथ और यह लैंग सोन जो उट्टा उससे react करके calcium nitrate बनाने है और इसको plants use करते है यह बारिस के साथ बारिस के पानी ने रियक दिया यह हो जाएगा एकमस्पिलिक nitrogen नाइट्रोजन और oxygen ने रियक दिया तो nitrous oxide बने भी nitrates बनें उसके साथ बारिस के पानी ने रियक किया तो nitric acid बने तो nitric acid सेटिंड इसो स्टेप है एसिमिलेशन एसिमिलेशन में जा होता है कि प्लांट से इस नाइट्रेट्स को एब्सोर्ब कर लेते हैं इसे और इनको कंवर्ट कर लेते हैं ठीक है नाइट्रेट्स के अंदर उस उसे भी वौ प्लांट को एनीर्स खाते हैं तो वो नोकी वोड़ियों में जडा जाता है ठीक है यह हो गया नाइट्रोजिन का सेटिंड श्टेप नाइट्रोजिन as simulation, is the definition? Assimilation Assimilation ता process of Converting of Inorganic Nitrogen Compounds into Organic Compounds That can be part of Living Organisms वो process जिसमे Inorganic Nitrogen Compounds को Organic Compounds में Convert किया जाता जो कि Living Organisms की बोरे का एक हिस्स है ये कहलाएगा Nitrogen Assimilation उस्ते बाग नेक्स्ट जो स्टेप है Nitrogen Cycle का वो है Ammonification हाँ जो Living Organisms मर गए उनकी बोड़ी के अंदर जो Nitrates थे वो किस में Convert होगे Ammonia में Convert होगे यानि कि Decomposers ने उनको क्या कर दिया Decompose कर दिया तो कुछ तो चलेगे सारे जो मिंटी के अंदर चलेगे कुछ को वापस प्लांट्स ने यूज कर लिया और कुछ को क्या कर दिया दोवारा से ये मिंटी के अंदर Decompose होने के बाद वो वापस से Denitrified Bacteria उनको क्या करेगा Atmosphere में बेज लेता है तो Ammonification क्या होगा Definition The Process of Conversion of Proteins The Process of Conversion of Proteins Proteins को क्या क्या करते है Complex Organic Compounds जो आपने अभी Ammonia Ammonia Proteins को Ammonia में Convert करने का जो Process वो कहलाता है Ammonification जो Decomposers की Help से होता है जैसे भूप में वे रखता है Pseudo Ammona से इपक्टीव है जो Decomposers की करें काम करता है Next अगला दस्टेप है Nitrification इसकी Refinition होगी The Process of Conversion of Ammonia जो Ammonia को Ammonia को Nitrates में Convert कर दिया जाता है वो Process क्यालाता है Nitrification और इसके अंदर Nitrifying Bacteria है यानि कि Ammonia को Nitrates में Convert कों करता है Nitrifying Bacteria करता है Last जो Step है Denitrification जो Nitrates है इनको वापस से Clean Nitrates Nitrogen Batch के अंदर Convert करने का जो Process है वो पहलाता है Denitrification और इसमे Nitrifying Bacteria है करने इस Process Micodefinition जो आए वोई ख्या है त liberty वोई प्तर लूत ऑ्यक्राश जोई नाश नाइट्रीड्रीट्रीट्रेट्स के अंदर करने में जो एक्मोस्पेर के अंदर चली जाती है इसलिए एट्मोस्पेर के अंदर नाइट्रोजन का जो रेशो है परसेंट अबो हमेशा कन्वीनू सेम बना रहते हैं, 78%. Thank you, Feminist Day.